हेलो दोस्तों, welcome to our channel AJ medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है clocip dusting powder. Clocip dusting powder के मैं आपको यूज़, बेनिफिट, साइड इफेक्ट सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो को कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटिव जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ। तो बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो वो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंचे। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों clocip dusting powder एक बहुत ही जाना माना नाम है, बहुत लोग इसके बारे में जानते भी हैं, जो लोग नहीं जानते हैं वो इस वीडियो में जान जाएंगे। मैं आपको बता दूं ये पाउडर जो है ये एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल dusting powder होता है, जो कि हमारे शरीर पे गर्मी की वजह से जो फंगल इन्फेक्शन हो जाते हैं या फिर जांघें लग जाती हैं उसमें इसे यूज़ किया जाता है। और किन किन कंडीशन में आप इसे यूज़ कर सकते हो मैं इस वीडियो में आगे आपको बताऊंगा। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूं इसकी पैकेजिंग। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे clocip dusting powder, ये 100 ग्राम की पैकिंग में भी आता है और 50 ग्राम की पैकिंग में भी आता है। मैं आपको 100 ग्राम की पैकिंग के बारे में बताता हूँ। इस, इसकी एमआरपी होती है एक सौ छः रुपये और इसे कंपनी बनाती है सिप्ला और इसके अंदर कॉम्पोजिशन होता है क्लोट्रिमाजोल एक परसेंट। चलिए अब मैं बताता हूँ किन किन कंडीशन में आप इसे यूज़ कर सकते हो। पसीने से होने वाली खुजली आप उसमें यूज़ कर सकते हो इसे। जंगासे लगना, जैसे जंगासे जब लग जाते हैं तो चलने में बहुत दिक्कत होती है, उसमें यूज़ किया जा सकता है। और दाद, दाद में भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, जैसे फंगल इन्फेक्शन की वजह से जो दाद हो जाता है उसमें यूज़ कर सकते हो। बेबी रश, जो बच्चों के जो रैशेज हो जाते हैं डायपर पहनाने से, उसमें भी यूज़ किया जाता है। और साथ साथ मैं आपको बता दूं जिन लोगों को पेनिस में इन्फेक्शन हो जाता है उसमें भी इसे यूज़ किया जाता है। और गर्मियाँ आ रही हैं तो गर्मियों में जो है कि घमौरियाँ बहुत होती हैं, तो घमौरियों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आइए जानते हैं इसके यूज़। दोस्तों नॉर्मली जैसे पाउडर यूज़ किया जाता है उसी तरीके से इसे यूज़ किया जाता है। जैसे आप नहा धो लो, नहा धोने के बाद जिस जगह पे आपको लगाना है उस जगह को सही से सुखा लो, फिर वहाँ पे इस पाउडर को इस्तेमाल करो। दिन में दो बार आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो। और दोस्तों इस पाउडर का इस्तेमाल हर कोई कर सकता है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। चाहो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए अब मैं बताता हूँ इसके फ़ायदे। दोस्तों गर्मियाँ आ गई हैं, गर्मियों में बहुत ज़्यादा लोगों को पसीना होता है, जंगा से लगने की शिकायत बहुत ज़्यादा आती है, उसमें इसे यूज़ किया जाता है, बहुत ही बढ़िया फ़ायदा करता है इसमें। ये एक से दो दिन में रिलीफ देता है। साथ साथ मैं आपको बता दूँ जिन लोगों को गर्मियों की वजह से फंगल इन्फेक्शन होता है, पसीने की वजह से फंगल इन्फेक्शन निकलने लगता है, वो लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया काम करता है उसके अंदर ये। और छोटे बच्चों को डायपर पहनाने की वजह से जो रैशेज हो जाता है उसे भी ये बहुत जल्द ठीक करता है। मैं आपको बताऊं दोस्तों गर्मियां आ गई हैं और गर्मियों में घमौरियाँ बहुत लोगों को ज़्यादा होती है, तो ये घमौरियों को भी ठीक करता है। और मैं आपको बता दूं एक से दो दिन में बहुत जल्दी आपको ये रिलीफ देता है। आइए जानते हैं अब इसके साइड इफेक्ट।
दोस्तों, वैसे तो इसका साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम देखा जाता है, बहुत ही ना के बराबर ही केस देखे जाते हैं साइड इफ़ेक्ट के। लेकिन मैं फिर भी आपको बता दूं, किसी किसी का शरीर सूट नहीं करता है। अगर आप इस पाउडर को यूज़ करते हो और आपके शरीर पे बहुत ज़्यादा रेडनेस हो जाती है तो आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं कर रहा, या फिर वहाँ पे जलन हो जाती है बहुत ज़्यादा तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं कर रहा है। दोस्तों, कोई भी दवाई यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवाई यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। शॉर्ट वीडियो लाने की कोशिश करता हूं ताकि आपका समय बचा सकूं और आसान भाषा में लाता हूं ताकि सब तक पहुंच सकूं। तो आज के लिए वीडियो इतना ही। कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.